हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर रेलवे आरआरबी एएलपी और टेक्नीशियन भर्ती 2023 को लेकर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। नोटिफिकेशन का क्या अपडेट है, यहाँ पर पोस्ट है वो चालीस हज़ार प्लस यहाँ पर होने वाली है। क्वालिफिकेशन और सैलरी वगैरह पर भी हम बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आगे की अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों एएलपी और टेक्नीशियन भर्ती के लिए वैसे तो काफ़ी अपडेट आए हुए हैं, तो धीरे धीरे हम सारी चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो यहाँ पर आपको बता दें, जब से यहाँ पर ये एक दो हादसे हुए हैं, एक तो यहाँ पर उड़ीसा के अंदर जो हुआ है यहाँ पर बहुत ही क्रिटिकल था, और इससे पहले भी यहाँ पर मालगाड़ी टकराई गई थी, वो भी यहाँ पर लोको पायलट की कमी की वजह से यहाँ पर जो लोको पायलट्स हैं ओवर टाइम करवाया गया था, वो उनकी वजह से टकराई गई थी। जबकि उड़ीसा वाला है उसके ऊपर जाँच अभी चल रही है, उसमें हालांकि लोको पायलट की कोई गलती नहीं है, बट कहीं ना कहीं ये मांग की जा रही है फिर से कि यहाँ पर खाली पदों, सेफ्टी कैटेगरी जो के जो पद हैं उनको यहाँ पर भरा जाए, और यहाँ पर जो है जो भी एएलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी खाली है या फिर एक्स्ट्रा जो सेफ्टी कैटेगरी की हैं उनके ऊपर जो खाली पद यहाँ पर रखे गए हैं रेलवे के द्वारा 2018 के बाद से भर्ती नहीं हुई है, उनको यहाँ पर भरा जाए। तो ये यहाँ पर बड़ा अपडेट है। और ये एक आपका न्यूज भी आया था, लोको पायलट सहायक लोको पायलट के 1000 पद खाली। आपको पता है वेटिंग जो क्लियर करने के जो नोटिस आ रहे हैं उसके अंदर भी सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन की वेटिंग क्लियर की जा रही है, टेक्नीशियन जेई की और यहाँ पर पैरामेडिकल की। इसमें एएलपी की वेटिंग है वो पहले ही क्लियर की जा चुकी है, लगभग दो तीन दो साल पहले ही यहाँ पर सारी वेटिंग क्लियर हो चुकी है। अभी एएलपी के अंदर कोई भी कैंडिडेट वेटिंग में नहीं है, तो यानी कि देख सकते हो दो तीन साल से तो आप साफ साफ यहाँ पर किसी भी नए एएलपी ने ज्वाइन नहीं किया है, सिर्फ जीडीसी वैकेंसी को छोड़ दिया जाए तो। तो यहाँ पर काफ़ी यहाँ पर और हर साल आपको पता है यहाँ पर रेलवे के अंदर चालीस से पचास हज़ार कर्मचारी है वो रिटायर होते हैं, जबकि भर्ती है वो उस मात्रा में नहीं हो रही है। तो देख सकते हो लोको पायलट सहायक लोको पायलट के एक हज़ार पद खाली हैं। यूनियन के महामंत्री मुकेश माथुर और जेएलओ अध्यक्ष सुभाष पारिक ने बताया कि रेलवे बोर्ड ने निर्धारित किया हुआ है कि रनिंग स्टाफ क्रू को दूसरी ट्रेन में भेजने से पहले उनका रेस्ट न्यूनतम आठ घंटे होना चाहिए, जबकि मुख्यालय पर यह अवधि सोलह घंटे की है। मंडल अध्यक्ष के एस अहलावत ने बताया कि अकेले उत्तर पश्चिम रेलवे, यहाँ पर एनडब्ल्यूआर सिर्फ की बात हो रही है, एनडब्ल्यूआर के जयपुर, अजमेर, बीकानेर और जोधपुर मंडल में लोको पायलट और सहायक लोको पायलट के एक हज़ार पद खाली हैं। वहीं जयपुर मंडल में खाली पदों की संख्या करीब सौ है। इसी में क्रू को रेस्ट पूरा होने से दो घंटे पहले बुक कर दिया जाता है। इससे रनिंग स्टाफ का विश्राम पूरा नहीं होता पाता और अंडर रेस्ट होने के कारण रेलवे की सुरक्षा एवं सुरक्षा पे खतरा बना रहता है। तो देख सकते हो यहाँ पर ये एक हज़ार पद तो आपके जो खाली हैं वो सिर्फ एनडब्ल्यूआर के अंदर हैं। और आपको बता दूं एनडब्ल्यूआर में बहुत ही कम वैकेंसी आती है। आप देखो कभी वैकेंसी आएगी तो एनडब्ल्यूआर में कम आती है, क्योंकि यहाँ पर जो एनडब्ल्यूआर एरिया के जो लोकल छात्र हैं, राजस्थान के जो छात्र हैं, वो यहाँ पर अदर जोन में काफ़ी जॉब करते हैं, तो वो किसी ना किसी तरीके से पाँच साल दस साल के बाद में वो ट्रांसफ़र आते हैं, तो वो उनको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा के तहत भर्ती किया जाता है और ट्रांसफ़र लिया जाता है। तो वैसे ही यहाँ पर इस इस एरिया की सीट है वो वैसे फुल होती है।
सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो आती है वो डब्ल्यू आर के अंदर है, साउथर्न रेलवे के अंदर है, इस प्रकार की जो जोन है उसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है। पर अगर नॉर्मली अगर एक एक हज़ार भी सब सभी जोन में लगाओ तो सोलह सत्रह के अंदर यहाँ पर आपकी लगभग सोलह सत्रह हज़ार यानी कि लगभग बीस हज़ार वैकेंसी है वो सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर की बच जाती हैं और टेक्नीशियन की वैकेंसी भी इतनी ही मात्रा में यहाँ पर नहीं है जो आएंगी। अभी जो डाटा निकल कर आया है आपको बता दूँ इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का, जिसके अंदर रेलवे में टेक्नीशियन के यहाँ पर लगभग साढ़े तीन से चार हज़ार पद है यहाँ पर और खाली हैं, जिसको यहाँ पर एडिशनल वैकेंसी के तौर पर भरे जाने की बात है वो रेलवे बोर्ड के द्वारा लिखी गई है कि जो भी कंसर्न आरआरबी हैं उनके द्वारा जो भी वेटिंग में स्टैंड बाई में जो कैंडिडेट हैं उनकी वेटिंग क्लियर करके उनको यहाँ पर उस पर अपॉइंटमेंट दिया जाए। आपको बता दूं उसमें भी यहाँ पर लगभग आरआरबी के अंदर टेक्नीशियन का कैंडिडेट अवेलेबल नहीं है। काफ़ी यहाँ पर आरआरबी लगभग वेटिंग क्लियर कर दी है और कोई है तो वो उनकी कैटेगरी अलग है, क्योंकि टेक्नीशियन की अलग अलग प्रकार की यहाँ पर कैटेगरीज होती हैं तो उनको इस प्रकार से नहीं दिया जाता। जैसे किसी ने आईटीआई यहाँ पर फीटर से किया है, इलेक्ट्रिशियन से किया है, वेल्डर से किया है, तो वो अलग अलग उनकी पोस्टें होती हैं। तो सबसे बड़ा इशू ये है। तो अब तो साढ़े चार हज़ार, चार हज़ार के समथिंग जो वैकेंसी आई है जो यहाँ पर इकतीस मार्च 2023 तक की है, आपको बता दूं, और इससे पहले जो आई थी आपको वो 30 जून 2023 तक की यहाँ पर वैकेंसी काउंट की गई थी, उनकी वेटिंग क्लियर हो चुकी है। और अब यहाँ पर दोबारा से आप देख सकते हो हर छः महीने के अंदर तीन से चार हज़ार यहाँ पर टेक्नीशियन है वो इंक्लूड हो रहे हैं आपके। तो आप यहाँ पर जब वैकेंसी आएगी तो कम से कम दिसंबर 2025 तक की वैकेंसी काउंट की जाएगी। तो दिसंबर 2025 तक की दो साल की वैकेंसी अगर आप देखते हो तो लगभग यहाँ पर पंद्रह से बीस हज़ार यहाँ पर टेक्नीशियन की वैकेंसी भी इसमें ऐड हो जाएंगी। तो लगभग दोनों के अंदर अगर हम एएलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी काउंट करें तो पैंतीस से चालीस हज़ार प्लस यहाँ पर पदों पर भर्ती आपकी आने वाली है, और जिसका दबाव हो रेलवे बोर्ड के ऊपर बना हुआ है, क्योंकि हर प्रकार हर तरीके से हर यूनियन और हर यहाँ पर जो छोटे बड़े या फिर छात्रों के द्वारा ट्विटर कैंपेन वगैरह है, तो हर छात्र के द्वारा यहाँ पर मांग की जा रही है कि रेलवे के अंदर एएलपी टेक्नीशियन है, जेई है, इनकी खाली वैकेंसी है वो भरी जाए। तो ये इस प्रकार से है। दूसरी अपडेट है वो भी हम देख लेते हैं। तो दूसरा जो अपडेट है वो भी यहाँ पर देखते हो अजमेर से ही यहाँ पर न्यूज़पेपर के अंदर आया हुआ है। भारतीय रेलवे की ओर से जल्दी सहायक लोको पायलट और लोको पायलट के लगभग पैंतालीस हज़ार पदों पर भर्ती आने की चर्चा है। ये चर्चा अब संभावनाओं में बदल गई है। रेलवे अपने यूट्यूब चैनल पर सहायक लोको पायलट को लेकर एक वीडियो अपलोड किया है। इस वीडियो के आने के बाद युवाओं को जल्दी नई भर्ती की उम्मीद है। रेलवे की ओर से अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर भारतीय रेल में महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभाते लोको पायलट शीर्षक से एक वीडियो डाला गया है। इस वीडियो के अपलोड होने के कारण रेलवे की ओर से सहायक लोको पायलट एएलपी और लोको पायलट एलपी के पदों पर नई भर्ती आने की चर्चा जोर पकड़ गई है, क्योंकि रेलवे ने इससे पूर्व भी भर्ती प्रक्रिया शुरू करने से पहले इस प्रकार का वीडियो शेयर किया था। फिर भी इस फिर से इस तरह का वीडियो आने से युवाओं की उम्मीदों में पंख लग गए हैं। रेल अधिकारियों की माने तो रेलवे की ओर से सहायक लोको पायलट एसएससी जेई के रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। इसमें लगभग एक लाख पदों को भरा जाएगा। तो दोस्तों इसमें यहाँ पर वैसे इस बात का कोई औचित्य नहीं है कि यूट्यूब पे वीडियो डालने की वजह से आपकी वैकेंसी आएंगी, हालांकि बट इसमें पैंतालीस हज़ार यहाँ पर वैकेंसी बताई गई है सहायक लोको पायलट और लोको पायलट की यहाँ पर और टेक्नीशियन की और यहाँ पर जेई वगैरह की मिला के काफ़ी यहाँ पर इसके अंदर यहाँ पर चौंकाने वाली बातें हैं। बट इतना नहीं, पर मैंने आपको बता दिया पैंतीस से चालीस हज़ार पदों पर यहाँ पर आपकी एलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी इस साल के एंड तक ही, क्योंकि पूरा दबाव है वो सरकार के ऊपर बना हुआ है भर्तियों का। और जिस प्रकार से रेल के जो हादसे हुए हैं उससे भी यहाँ पर काफ़ी कुछ यहाँ पर चेंजमेंट हुआ है इस चीज़ को लेकर। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि अब जो वेटिंग है वो भी यहाँ पर लगभग क्लियर हो चुकी है। टेक्नीशियन की वेटिंग में बहुत कम कैंडिडेट बचे हुए हैं। तो यहाँ पर अब रेलवे है वो पद किस प्रकार से भरेगा, तो डेफिनेटली उनको नई वैकेंसी निकालनी होगी और इलेक्शन का साल है तो बढ़ा चढ़ा के आपकी जो वैकेंसी है वो निकाली जाएंगी और वैकेंसी जो पद है जो आपकी भर्ती है वो भी आपकी लंबी चलेगी, क्योंकि बीच में यहाँ पर इलेक्शन आने वाले हैं तो आपकी वैसे एग्ज़ाम नहीं होंगे। तो ये आपकी कहीं ना कहीं जो तैयारी करने वाले छात्रों के लिए एक अच्छी खबर है कि लगभग चार से पाँच पाँच सालों के बाद में ही सही, बट यहाँ पर रेलवे के अंदर वैकेंसी एएलपी और टेक्नीशियन के आने की संभावनाएं हैं वो बन रही हैं। बात करें योग्यता की तो इसके अंदर यहाँ पर आपके BTech, diploma, ITI, twelfth pass candidate भी अप्लाई कर पाएंगे। ट्वेल्थ पास जो कैंडिडेट हैं वो एसएनटी के अंदर अप्लाई कर पाएंगे। आईटीआई वाले हैं वो टेक्नीशियन की अदर जो पोस्ट है उसमें भर पाएंगे और आपके एएलपी के अंदर भी कुछ आईटीआई ट्रेड वाले, इलेक्ट्रिशियन, फिटर वाले जो डीजल मैकेनिकल वाले हैं वो भर पाएंगे। और इसके बाद में जो डिप्लोमा और बीटेक वाले हैं वो एएलपी के अंदर भर पाएंगे और साथ ही साथ जेई एसएससी की वैकेंसी भी आपकी आने वाली है। अगर आप यहाँ पर इसमें ज्वाइन करते हो तो आपकी अच्छी खासी सैलरी भी बनेगी। आपको बता दूँ एज है वो लगभग थर्टी से थर्टी फाइव ईयर तक एज रखी जाएगी और इस बार यहाँ पर छूट है वो भी दी जा सकती है इसके अंदर। तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है, आप अपनी तैयारी करते रहें, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको यहाँ पर अपडेट है वो सबसे पहले दे दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ और कोई भी आपको डाउट हो वो नीचे कमेंट जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।